हाई गाईज वेल्किम टू क्वेशन बैंक्राफ्ट आज मैं आपको लड़ो पाल जी के लिए रेमी सीजन स्पेशल एक दौड यानि की डबल चद्दर बनाना सखाऊंगी बरसाती मौसम के लिए यह हम तयार कर रहे हैं तो इसे दौड बोलते हैं और डबल चद्दर भी बोल सकते हैं डबल चद्दर यानि कि इसमें हम दो कपड़े लेते हैं तो इस वीडियो में स्टेब बाई स्टेब मैं आपको पूरा प्रोसेस बताऊंगी कि यह आपको अपने काना जी के लिए कैसे तयार करनी है और अगर अपने लड़काल जी को इसी मैं सुलाते हैं या नौर्मल जो बर्साती मौसम होता है उसके लिए तयार कर सकते हैं तो चलिए फिर स्टाट करते हैं तो चलिए फिल एक साथ ले देखें यह प्योर और यहां उन्हुक्यों साइज स्वाफ संद्र भी यहाँ देख सकते हैं एक तो यह गया और एक यह फैब्रिक है मेरा यह मैं दोनों तरफ से अलग परेंट रख रही हूँ सिच लगाना इसमें 3 साइट से dando लगाना ऐ देखें कि यहाँ पर तीन साइट्स पर मैं इसके सिच लगा हूंगी यह चौति पाली साइड में खुली रखनी सो दफीक हम इसको सीधर करपाएं तो देखिए अब यहां पे मैंने तीन साइट स्पे इस पे सिलाई लगा लिया है और यह जो हमारा चौथा वाला साइड यहां पे खुला है इससे मैं इसको सीधा कर लेती हो यह देखिए तो देखें, यहां पर मैंने इसको सीधा कर लिया है, अब जो यह हमारी चौती वाली साइड है, जो खुली वी है, इस पर भी स्टिच लगा देते हैं, इसको इस तरीके से यहां पर, यह देखें, जिसे मैं आपको बता रही हूँ, इस तरीके से जो है, फोल्ड करते हुए, यहां पर स्टिच लगाना है, तो अब देखें, यहां पर इस पर हम डबल करके स्टिच कर देंगे, उसके बाद यह मैं एक ले रही हूँ, यहां पर प्यॉर कॉटन ले साईगे, और इसको मैं इसको जो हमारी चदर का नीचे का हिस्सा है, यहां पर इस तरीके से जो है ठीक उसी तरीकी से बैक साइड पे भी कर ली है यह जैसे मैंने आपको कहा था कि हमें इस टाइप का बनाना है कि दोनों साइड से काना जी को अड़ा पाएं तो इसलिए सेम चीज की गए दोनों साइड पे लेस लगा दिये सो डैट ऐसे भी उडा सकते हैं और इस साइड से भ पुल्टा रखना एक को सीधा रखना है तीन तरफ से स्टिच लगाना है फिर सीधा करना है और बाकि जैसे मैंने उसमें बताया था वही चीज करनी है तो देखे सेम इसमें वही चीज जैसे मैंने आपको पहले बताई दिया है तीन सैट से स्टिच कर लिया है अब इसको य पहले वाले वह चदर में भी मैं आपको चीज बता चुकियों कैसे आप लोगों को यहां पर स्टेच लगाना है अब मेरे पास एक इस तरीके की यह लेस है गोर्डन करर की बहुत ही सॉफ्ट सी लेस है बिल्कुल भी नहीं चुपती है एकदम सॉफ्ट है तो यह लेस यहां पर मैं लूँगी और यह जो हमारा चदर है इसके चारो साइट पर जो है मैं यह लेस लगा दूँगी यह देखिए यह यहां पर स्टेच कर लेंगे तब लगा दूँगी मैं देखिए इस तरीके से लेते वे चारो साइट पर मैं यह लेस लगा दूँगी आई स्टेच कर घर सजावट की चीज़े बनाना सिखा रही हूँ साथ में लास्ट वीडियो में हमने वेडिंग कार्ड बची भी लेसे से तोरंट वगेरे भी बनाई है तो वो वीडियो आप लोग जरूर से जरूर देखिएगा मेरे चानल पे काना जी के भी बहुत सारे वीडियो अगर तो जैसे अभी तक तो मैं आपके साथ शेयर करी रही हूँ बहुत सारे आइडियाज आगे मैं बहुत सारे आइडियाज शेयर करूंगी मैं आप लोगों के लिए उस टाइप के वीडियो लाती हूँ कि एकदम कम खर्च में आप अपने घर को सुन्दर बनाने के लिए क्या-क्या बना सकते हैं उस टाइप से वेस्ट माटीरियल से कुछ सजावट की चीज़े आप कैसे एजीली तयार कर सकते हैं दिवाली डेकुरीशन नवरात्री भी आ रही है उसके लिए भी बहुत सारे वीडियो आएंगे आप देखेगा और मेरा एक और चानल है इजी डेटुडे लाइफ उसका भी लिंक में डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी तो मेरा जो सेकींड चानल है इजी डे टूडे लाइफ उसके मैं आठ के ड्रेयटे ज्यादा वीडियो जैसे क्रस्चिन बाइन क्राफड पर चानल कौन था आती रहाये जैसे की स्लोगन्र वगईरा मैं बहुत सादा डालती हूं तो मैं उस चानल का लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूँगी, आप जरूर से जरूर चेक कीजिएगा, वीडियो पसंद आये तो उस चानल को सब्सक्राइब भी करिएगा यहाँ पर देखे के हमने लेस लगा ली है, मैंने यहाँ पर कॉर्नर से थोड़ा सा हिसा लीव करके फिर यहाँ पर लेस लगाई है और लेस के साथ-साथ यहाँ पर हमने कुछ फोम के फ्लावर्स भी लगाएं हैं, यह मैंने स्टिच करते वही लगा दिये हैं पॉर्पल कलर के फोम के फ्लावर्स मैंने लगाया है विकाज हमारे फाबरिक में थोड़ा है यहापे पॉपल डिजाइन भी है तो वह देखके मैंने इनको लगा दिया है जैसे पहले वाले जो यह हमारी चद्दर थी इसमें तो हमने लेस लगाई थी अगर आप लेस लगाना चाहें तो सिंपल ही लेस लगा सकते हैं इसके अलवा इस तरीके के कुछ यो फ्लावर्स एड़ कर सकते हैं या सेम कपड़े से भी सील के कुछ फूल बनाके वो भी आप यहां पे लगा सकते हैं यह पूरा आप पे आपको जो मतलब डिजाइनिंग करने हैं वैसे कर सकते हैं So friends, I hope आज का वीडियो आप लोगों को बहुत पसंद आया होगा यह चदर आप अपने काना जी के लिए तयार कर सकते हैं जब हलकी ठंड हो तब भी आप बना सकते हैं बारिश के मौसम पे भी आप यह तयार कर सकते हैं इसके लावा अगर आप काना जी को इसी रूम में सुलाते हैं तब भी आप यह बना सकते हैं पर्पस है इसको जरूर बनाईएगा बनाने में बहुत असान है सो फ्रेंड जाए होप आज का वीडियो आप लोगों को बहुत पसंद आया होगा मेक शिर इस वीडियो को लाइक और मेरे चानल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा कमेंट्स में मुझे जरूर बताईएगा ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा और आगे आप क्या देखना चाहते हैं कोई भी सजेशन्स है वो भी मेरे साथ कमेंट सेक्शन में शेर जरूर करें मेरे सेकंड चानल इजी डेटो डे लाइफ का लिंक डिस्क्रिप्शन में है उस चानल को चेक कीजिए वीडियो पसंद आए तो उसे भी सब्सक्राइब जरूर कीजिए मिलते हूं आपसे मेरे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई टेक केर हरे कृष्णा राधे राधे